आज 12 सितंबर 2024 थर्सडे गुरुवार के दिन ब्राइलर कोब चिक्स को लेकर क्या अपडेट आया है वेंकी सीबीसी और फोनिक्स की तरफ से इसकी जानकारी लेकर मैं सन्नी पंजाब से एक बार फिर आप सभी के साथ जुड़ चुका हूं। तो चिक्स के रेट में कोई भी गिरावट या चिक्स को लेकर कोई भी अच्छी खबर है वो निकल कर आज भी नहीं आई है। हालांकि आप सभी जानते हैं कि काफ़ी समय से जो मंडियां हैं वो नीचे चल रही है। इसको देखते हुए जो प्रयास लगाए जा रहे थे या फिर जो बनता था कि जो चिक्स का रेट है वो भी कम होना चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ जो है चिक्स रेट में ज़्यादा कुछ हमें देखने को नहीं मिला है। और वही रुक कर यदि मैं दूसरी तरफ मंडियों का, तो मंडियों में भी कोई ज़्यादा उछाल देखने को नहीं मिल रहा है। एक दो रुपये की तेज़ी आती है और अगले दिन एक दो रुपये की गिरावट आ जाती है, तो मंडियाँ हैं लगभग वहीं पर ही अटकी हुई है। तो देखते हैं जी आने वाले दिनों में क्या होता है, क्योंकि आगे श्राद्ध भी आने वाले हैं, तो देखते हैं मंडियों का रुख क्या रहता है। हालांकि जो चिक्स का अपडेट है वो आपको सबसे पहले मैं दे दूं आज 12 सितंबर 2024। तो चिक्स जो पिछले काफ़ी दिनों से चल रहा है वही अपडेट है, फिर भी जहां थोड़ी बहुत ही चेंज आई है वो आपके साथ में शेयर करने जा रहा हूं। सबसे पहले पंजाब और हरियाणा ये जो रेट है वेंकी सीबीसी और लोकल में के जो है आपको बताऊंगा, उसके बाद फोनिक्स की तरफ हम रुख कर लेंगे। पंजाब और हरियाणा थर्टी एट अठतीस रुपये, जे एंड के फोर्टी चालीस रुपये, हिमाचल और देहरादून थर्टी नाइन उनतालीस रुपये, यूपी बिहार झारखंड इन तीनों जगह से थर्टी एट अठतीस रुपीज़ का अपडेट है। गुजरात थर्टी सेवन सैंतीस रुपये, राजस्थान थर्टी नाइन उनतालीस रुपये, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना थर्टी सिक्स छत्तीस रुपये, कर्नाटका थर्टी फाइव पैंतीस रुपये का अपडेट है। असम अच्छी खासी तेज़ी के साथ चल रहा है, फिफ्टी रुपीज़ का अपडेट है। छत्तीसगढ़ फोर्टी चालीस रुपये, उड़ीसा फोर्टी चालीस रुपये, नॉर्थ बंगाल फोर्टी वन इकतालीस रुपये का अपडेट है जी। साउथ बंगाल की तरफ जाऊँ तो वहाँ से भी फोर्टी चालीस रुपीज़ का अपडेट हमें देखने को मिला है। पालदम थर्टी सिक्स छत्तीस रुपीज़ के साथ अपडेट हुआ है। महाराष्ट्र थर्टी फोर चौंतीस रुपीज़ के साथ अपडेट हुआ है। एमपी थर्टी सेवन सैंतीस रुपये, केरला का रुख करूँ तो थर्टी सिक्स छत्तीस रुपीज़ का अपडेट है। गोवा थर्टी फोर चौंतीस रुपीज़ का अपडेट हमें देखने को मिला है। अब जल्दी से जान लेते हैं जी फोनिक्स ग्रुप ने क्या अपडेट दिए है आज के लिए अपने। तो फोनिक्स ग्रुप आज 12 सितंबर 2024 थर्सडे गुरुवार के दिन, तो इसमें सबसे पहले रुक करूँ यदि मैं एमपी का, तो वहाँ से थर्टी एट अठतीस रुपये का अपडेट है। छत्तीसगढ़ फोर्टी चालीस रुपये का अपडेट है। महाराष्ट्र थर्टी एट अठतीस रुपये का अपडेट है। यूपी उड़ीसा इन दोनों जगह से भी फोनिक्स ग्रुप ने थर्टी एट अठतीस का अपडेट दिया है। गुजरात थर्टी सेवन सैंतीस रुपये, बिहार और झारखंड इन दोनों जगह से थर्टी एट अठतीस रुपीज़ का अपडेट है। और लास्ट में वेस्ट बंगाल फोनिक्स ग्रुप ने फोर्टी वन इकतालीस रुपीज़ के साथ अपडेट किया है। तो ये थी कहानी फोनिक्स ग्रुप की। आप सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद।